Ravindrasinghbhati Balotra S P office के सामने अपने समर्थकों के साथ धरने पर बैठे थे। रविंद्र सिंह भाटी के विरोध प्रदर्शन को कुछ फेसबुक पेज पर लाइव चलाया जा रहा था। इस दौरान कमेंट में रोहित गोदारा नाम के फेसबुक अकाउंट से रविंद्र सिंह भाटी को जान से मारने की धमकी मिली। रोहित गोदारा लॉरेंस बिश्नोई गैंग का सदस्य है। राजस्थान में राजू ठेठ और सुखदेव सिंह गोगामेड़ी हत्याकांड के मामले में उसने हत्या की जिम्मेदारी ली थी। राजस्थान पुलिस लंबे समय से रोहित गोदारा को गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है, लेकिन जानकारी के मुताबिक रोहित गोदारा विदेश भाग चुका है। विदेश से ही हत्या, फिरौती जैसे अपराध कर रहा है। रोहित गोदारा राजस्थान के बीकानेर जिले के कपूरीसर गांव का रहने वाला है। रविंद्र सिंह भाटी के धरने को लेकर एक फेसबुक पेज पर लाइव के दौरान रोहित गोदारा कपूरीसर नाम के अकाउंट से कमेंट में लिखा, मैं रविंद्र सिंह भाटी को स्पष्ट रूप से कह रहा हूं कि अगर इसी तरह उछलने की कोशिश की तो वो दिन दूर नहीं होगा, लोग कहेंगे एक और राजपूत सितारा चला गया। पूर्व में सुखदेव सिंह गोगामेड़ी को लेकर ऐसा कहा गया है, हम तो चुनाव से पहले ही बहुत कुछ बदल सकते हैं। उसने आगे लिखा, मेरे लोगों ने उम्मेदराम बेनीवाल जी के congress में जाने के निराशाजनक स्थिति के कारण ही रविंद्र सिंह भाटी इस चुनाव में प्रत्याशी रह पाया, वरना हम तो बड़े बड़े लोगों को भी कई बार अनेकों बार पैरों के नीचे रखा है। हमको नहीं तो कोई चुनाव लड़ना है और ना ही कोई शौक है। हम कहते हैं हमारे काम के ऊपर कोई गलत नजरिए से देखने की हिम्मत भी नहीं करे। जिसने जाटों और विष्णु के बारे में बोला वह आज तक इस दुनिया में नहीं रह पाया और आप सही मार्ग चुने। लेकिन अब रोहित गोदारा ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए दावा किया है कि उसने रविंद्र सिंह भाटी को जान से मारने की धमकी नहीं दी है। उसके नाम से किसी दूसरे शख्स ने ऐसा किया है। यहाँ तक कि उसने पुलिस प्रशासन से इस मामले की निष्पक्ष जांच की मांग की है ताकि सच लोगों के सामने आ सके। उसका कहना है कि सत्ता में बैठे कुछ नेता रविंद्र सिंह भाटी को दबाना चाहते हैं, इसलिए उसके नाम का इस्तेमाल करके धमकी दिला रहे हैं। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the nagari news. मैं शेख जूही।